सही वक्त पर सही बात समझने वाला और गलत वक्त पर सही बात को समझाने वाला बहुत ही मुश्किल चे मिलता है और ऐसा कोई मिले तो उन्हें संबाल कर रखना हर कश्ट तुम्हें एक संदेश देता है और यही संदेश तुम्हारा जीवन बदल सकता है तुम बस अपने आप से कभी मत हारना, फिर तुम्हें कोई नहीं हारा सकता चुप था, इसलिए कि तमासा ना बने, वरना सो सो जवाब थे, तेरे एक-एक सवाल के हकीकत कुछ और होती है, हर हसने वाला इंसान खुश नहीं होता वक्त और हालात सदा बदलते रहते हैं, लेकिन अच्छे रिष्टे और सच्छे दोस्त कभी नहीं बदलते त्यान रखना, कभी किसी के रूप का सौंदर्य और उसकी मीठी बोली आपका ध्यान बढ़का सकती है परन्तु किसी के हरदय को बांध कर रखने की सकती सुंदर चरित्र में ही होती है संबंदू की जड़ें यदि भावनाउं से जुड़ी हो, तो तूटना कठिन होगा और यदि स्वार्थ से जुड़ी हो, तो टिकना मुश्किल तूटा हुआ विश्वास और छूटा हुआ बच्पन दोबारा नहीं लोटेंगे पूरी दुनिया को जीत सकते हैं संसार से और जीता हुआ भी हार जाते हैं अहेंकार से औरत को फंसाया नहीं, बसाया जाता है, अच्छे मर्दू की बस यही पहचान होती है कोशिश यह करना जनाब कि आपकी सिकायत कोई अपने रब से ना करे बुरा वक्त भी क्या कमाल होता है साहिब, जी-जी करने वाले भी तू-तू करने लगते हैं त्री, सरल बासा में कहूं, तो स्त्री यानी अगरबत्ती, जिसमें आग भी है, दीरज भी है, सहन सीलता भी है और अपने आप से परिवार को सुंगंदित करने की ताकत भी है अगर तुने मुझे हजारों में चुना है, तो सुन, हम भी तुम्हें लाखों की बीड में खोने नहीं देंगे वो जो अच्छाई करने में बहुत ज़्यादा व्यस्त है, स्वयम अच्छा होने के लिए समय कभी नहीं निकाल पाता इंसान नहीं बोलता, उसके दिन बोलते हैं जनाब, जब दिन नहीं बोलते, तो इंसान लाख बोले, मगर कोई नहीं सुनता जब दिल में प्रेम हो और साथ देने वाला सच्छा जीवन साथी हो, तो हर वनवास काटा जा सकता है वक्त निकल जाने के बाद कद्र की जाए तो कद्र नहीं अपसौश कहलाता है अंतरमन में संगर्स और मुश्कुराता हुआ चहरा यही जीवन का स्रेष्ट अभिनाय है जो मुझको जिन्दा जला रहे हैं वो बेख खबर हैं कि मेरी जंजीर दीरे दीरे पिगल रही है क्योंकि कभी हम समझ नहीं पाते और कभी समझा नहीं पाते माप बार बार कीजिए लेकिन विश्वास सिर्फ और सिर्फ एक बार कीजिए अहेंकार भी आवशक है जब बातें अधिकार, चरित्र, एवन संबान की हो इच्छाएं उतनी ही रखें कि उन्हें पूरा करने के लिए अपना आत्मसंबान गिर्वी ना रखना पड़े मिले हुए समय को ही अच्छा बनाएं, अगर अच्छे समय की राह देखेंगे तो पूरा जीवन कम पड़ जाएगा अगर जिन्दगी में सुकून चाहते हो, तो फोकस अपने काम पर करो, लोगों की बातों पर नहीं मैं सब जानता हूँ, यही सोच इन्सान को उएका मेंडग बना देती है जहर से असरदार होने से कुछ नहीं होता, खुदा भी बेताब होना चाहिए, आप से मिलने के लिए हम सब एक दूसरे के बिना कुछ नहीं है, यही रिष्टों की खूब शूरती है कास, यादें रेत होती, मुठी से निकल जाती, मैं पेरू से उड़ा देता विश्वास का अर्थ यह है नहीं, कि जो मैं चाहता हूँ, इस्वर वही करेंगे, विश्वास का अर्थ है, इस्वर वही करेंगे, जो मेरे लिए सही होगा वक्त के साथ चलना कोई जरूरी नहीं, सच के साथ चलिए, एक दिन वक्त आपके साथ चलेगा प्रेम यदी पक्का हो तो विवाद चाहे कितना भी गहरा हो संबंद सेस रह जाता है जिंदगी जीने के लिए बनी थी हमने सोचने में गुजार दी अच्छे व्यक्ति को समझने के लिए अच्छा हिर्दय चाहिए ना कि अच्छा दिमाग क्योंकि दिमाग हमेशा तर्क करेगा और हिर्दय हमेशा प्रेम भाव देखेगा अब तो होने लगे बच्चे भी परिंदू की तरह साथ रहते हैं, बड़े होते हैं और उड़ जाते हैं किस्मत के दर्वाजे पर सर पीटने से बहतर है अपने कर्मू से वो दूफान पेदा करें जो दर्वाजे को तोड़ दे मदूर संबंद केवल बोले गए सब्दों पर आधारित नहीं होते बलकि व्यक्त की गई वावनाओं को समझने पर भी निर्वर करते हैं आसा और विश्वास कभी गलत नहीं होते बस ये हम पर निर्वर करता है कि हमने आसा किस्से की और विश्वास किस पर गिया जो दिलू में सिकवे और जुबान पर सिकायते कम रखते हैं वो लोग हर रिष्टा निवाने का दम रखते हैं हर अस्क की है अपनी कहानी, जहां कदर, वहां मोती, वरना पानी ही पानी, यहरा चाहे कितना भी सुन्दर हो, अगर जुबान कडवी हो, तो लोग मुह फेर ही लेते हैं, संसार में सबसे अच्छा सम्मंद, भक्त और बगवान का होता है, जिसमें कोई एक दूसरे का दिल नह स्वास करो, सारी सक्तियां तुमारे भीतर ही है, जूट दोखा और बहाने आपको कुछ पल की खुशी देंगे, लेकिन इनकी कीमत आपको बविशे में चुकानी ही पड़ेगी, जिनकी नजरू में आप बुरे हैं, उनकी नजरू में अच्छा बनना व्यर्थ है, गर बड जिनकी खुशी जगे का ज्यान नहीं हो पता, रिष्थे अब कोडियों के दाम में बिकने लगे हैं, सच कम और मतलब ज्यादा तुलने लगे हैं, जो रिष्था दिल से निबाया ही न जाए, बहतर है वह रिष्था बनाया भी न जाए, जो सुनता नहीं, उसे समझाना नह जो पच्ता नहीं, उसे खाना नहीं, और जो सत्य पर भी रूठे, उसे मनाना नहीं, खुश रहने के मूल मंत्र, मन मिले जिससे रिष्था रखो उसी से, जहां कद्र नहीं वहाँ जाना नहीं, वहम मत पालो कि हर रिष्थे खास होते हैं, कुछ अपने दिखने वाले गड़ानी पड़ती है इतनी सिद्दत से चाहा जाए तो पत्तर भी अपने हो जाते हैं एक खुदा ना जाने यह मिट्टी का इंसान इतना मगरूर क्यों होता है अपने पास कितने सारे हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता काम कितने आएंगे यह महत्वपोर्ण है रोना बंद करो और अपनी तकलीफों उसे खुद लड़ना सीखो क्योंकि साथ देने वाले भी समचान से आगे नहीं जाते एक बहतरीन जिंदगी जीने के लिए यह स्विकार करना भी जरूरी है कि सब कुछ सब को नहीं मिल सकता किसी का बला ना हो सके तो बुरा भी मत करो क्योंकि दुनिया कमजोर है लेकिन दुनिया बनाने वाला नहीं हमेशा याद रखना जीब कभी नहीं पिसलती दिमाग में जो चल रहा है वह हमेशा जीब पर आता है थोड़ा सा चुप चुप कर खुद के लिए भी जी लिया करो कोई नहीं कहेगा कि ठक गए हो आराम कर लो रिष्टों की दुनिया में हम जरा कच्चे निकले लोग खेलते रहे और हम निबाते रहें महबबत के बाद महबबत मुमकिन है मगर तूट कर चाहना सिर्फ एक बार होता है जब कोई अपना नाराज हो तो उसे समझाओ लेकिन वो ना समझे तो फिर स्वयम को ही समझा लो रात की मुठी में एक सुबह भी तो है सर्त यह है कि पहले अंधेरा तो देख हर किसी के सामने खुद को अच्छा साबित करने का सोग नहीं मैं उनके लिए अनमॉल हूँ जो मुझे समझते हैं किवन में जो बात खाली पेट और खाली जेब सिखाती है वो दुनिया की कोई इनिवर्सिटी या सिक्सक भी नहीं सिखा सकता जितनी किसी से उम्मीद रखोगे उतनी ही खुद को तकलीफ दोगे बुरा वक्त भी गुजर जाता है बस रब को हमारा सब्र आजबाना होता है ये जिन्दगी तभी तक हलकी है जब तक आपके सारे भूज आपके माबाप उठाते हैं कुछ पाना है तो खुद पर भरोसा कीजिए सहारे कितने भी अच्छे क्यों न हो एक ना एक दिन छोड़ ही जाते हैं गलतियां कीजिए क्योंकि वो तो सब से होती है पर कभी किसी के साथ गलत ना कीजिए हम किसी व्यक्ति के लिए जैसा भाव रखते हैं या सोचते हैं वेसा ही दूसरा व्यक्ति भी हमारे लिए सोच रहा होता है हम ध्यान लगाकर किसी इंसान के बारे में लगातार सोच कर अपना संदेश उस इंसान के जहन तक पहुचा सकते हैं हमारे सपने में वो ही लोग आते हैं जिनकी बातों या जिनका व्यवार हमारे लिए प्रेम पूर्ण होता है आप जितना ज़्यादा साइकल अजी जानते हैं आपके सक्सेज होने के चांस 70% बढ़ जाते हैं जिससे आप अपने मन पसंद काम को जल्दी पूरा कर सकते हैं ये भी तो एक खाशियत है ना दोस्त कि हम किसी के खास ज़दा टाइम तक नहीं रह सकते घर वाले भी मान जाते हैं कोशिज अगर आखिरी दम तक हो खुदा ने मुझे बहुत वफादार दोस्त दिये हैं याद मेना करूं तो वो भी कोशिज नहीं करते साथ रहना सीखिए छोड़ कर तो सब जाते हैं वक्त रहते वक्त दे दिया करो क्या पता बाद में वक्त ही ना मिले रुकावटें सब के रास्ते में होती है कोई थककर किस्मत को कोशता है तो कोई किस्मत से लड़कर अपनी तकदीर लिखता है वो लड़की ही होती है जो हर दर्द सहने के बाद भी बोलती है मैं ठीक हूँ मुझ कुराहट सब के लिए होती है और आशू किसी खास के लिए होता है कल और आएंगे नगमू की खिलती कलियां सुनने वाले मुझसे बहतर कहने वाले तुमसे बेहतर सुनने वाले अपना दर्द सब को न बताएं मरहम एक आदे गर में होता है नमक गरगर में होता है छोटी सी दुआ जिन लमू में आप असते हो वो कभी घत्मन हो किसीने क्या खूब कहा है अकर तो सब में होती है पर जुकता वही है जिसे रिस्तूं की फिक्र होती है पहले दर्वाजा खट-कटाते थे और बाग जाते थे अब मेंसे सेंड करके डिलीट कर देते हैं अरकत वही सोच नहीं सोच समझ कर तोड़ना तालूग किसी से अक्सर साख से तूटे पत्तूं को जला दिया जाता है जीवन में वही रिस्ता सच्चा है जो पीठ पीछे भी सम्मान देता है लड़कियां आम तोर पर उस लड़के के साथ ज़्यादा देर तक आखे नहीं मिला सकती जिसे वह बहुत पसंद करती है समय का चक्र बहुत तेज चलता है इसलिए ने तो अपने बल का एहंकार करें और नहीं अपने धन का बुरा वक्त आने पर कब उतर एम तितलियां भी बाज को सलाह देने लगते हैं कि उड़ना कैसे है जीवन में सब कुछ कोपी हो सकता है लेकिन संसकार चरित्र और ग्यान नहीं इतने भी वफदार मत बनिये कि लोग आपको गुलाम समझने लग जाएं जब लोग रास्ता अलग करने का फेशला ले लेते हैं तो वो सबसे पहले बात करना बंद कर देते हैं जिन्दगी जिनको खुशी नहीं देती है उनको तजर्वे बहुत देती है मैं नादान था जो वफ़ा की तलास करता रहा कभी ये नहीं सोचा कि एक दिन अपनी सांस भी बेवफा हो जाएगी मुझे भी सामिल करो गुन्हागारों की महपिल में मैं भी कातिल हूँ कोई किसी के एहसासों की कदर नहीं करता हर किसी को बस अपने मतलब की फिक्र रहती है किसी की हसी भी जूटी हो सकती है इसलिए इंसानों को सिर्फ देखना ही नहीं समझना भी जरूरी है लोग आपका वक्त मांगने को तरसेंगे आप खुद पर वक्त लगाओ तो सही यहां हर कोई अपने आप में चलाख है कल यूग में किसी को सरीप समझने की गलती बिल्कुल मत करना जब हम किसी इंसान को बहुत दिल से याद कर रहे होते हैं तो यकीनन वह इंसान भी उसी वक्त आपको याद कर रहा होता है